Hello everyone, welcome to BIOLISH ACADEMY. आज के इस क्लास में हम लोग you ke sath is का प्रयोग सीखेंगे। जनरली you ke sath are का प्रयोग होता है, अगर पास्ट का सेंटेंस है तो you ke sath were का प्रयोग होता है। लेकिन कभी-कभी कोई एक स्कॉलर जो हमारे सामने english बोलता है तो वो you ke sath is का प्रयोग करता है, और ऐसे कंडीशन में as a basic English listener और स्पीकर हम लोग उसको गलत समझ जाते हैं। कभी-कभी किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में you ke sath is का प्रयोग किया गया रहता है और वहाँ पे भी हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि you ke sath तो आर का प्रयोग होता है, पास्ट का सेंटेंस है तो वर का प्रयोग होता है, लेकिन you ke sath is का प्रयोग कैसे होता है, इस पॉइंट में हम लोग हमेशा कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आज के इस क्लास में हम लोग इसी पॉइंट को डिस्कस करने वाले हैं, इसी कंफ्यूजन को दूर करने वाले हैं कि you ke sath कब हमें आर का प्रयोग करना है, you ke sath कब हमें आर का प्रयोग करना है, इस पॉइंट को आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप यूट्यूब पे ये वीडियो देख रहे हैं तो BIOLISH ACADEMY चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर करें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स और वीडियोस के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। चलिए क्लास को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं क्या है अगले स्लाइड में। चलिए यहाँ पे पॉइंट क्या हुआ है, यहाँ पे पॉइंट दिया हुआ है use of you and u. यहाँ पे दो यू का यूज हुआ है, एक वाई ओ यू और एक है यू। तो किस कंडीशन में कौन सा यू का यूज करना है और किस you ke sath is का प्रयोग होगा और किसके साथ आर का प्रयोग होगा, इस पॉइंट को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। जब कोई व्यक्ति वाक्य में यू बोलता है तो इसका दो अर्थ हो सकता है, you and you. Simple concept है। जब भी कोई व्यक्ति वाक्य बोलते समय, सेंटेंस बोलते समय, वाइल स्पीकिंग, अगर कोई व्यक्ति यू बोल देता है यू, तो या तो ये यू हो सकता है या फिर ये यू हो सकता है। ये जो यू है यह english डिक्शनरी में एक वर्ड है जिसका अर्थ है तुम या तुम लोग, आप या आप लोग। और ये जो यू है यह english अल्फ़ाबेट में, english अल्फ़ाबेट में क्या है, यह english अल्फ़ाबेट का एक लेटर है, यह english अल्फ़ाबेट का एक लेटर है। दोनों में अंतर है, क्लियर है, समझ आ जाएगा। यहाँ पे लिखा भी हुआ है यू का मतलब होता है तुम, तुम लोग, आप, आप लोग। और यहाँ पे ये जो यू है यह english अल्फ़ाबेट का एक लेटर है। सिंपल है, ये दोनों पॉइंट समझ में आ गए होंगे। अब आगे हम लोग पढ़ेंगे जब यू का प्रयोग तुम, तुम लोग, आप, आप लोग के फॉर्म में रहे, आप, आप लोग के अर्थ में रहे, तब you ke sath किसका प्रयोग करना है। और जब यू का प्रयोग english अल्फ़ाबेट का एक लेटर के तौर पे रहे तब हमें you ke sath किस चीज़ का प्रयोग करना है। इस पॉइंट को हम लोग समझेंगे, दोनों कंफ्यूजन हमें क्लियर हो जाएगा, दोनों पॉइंट समझ में आ जाएंगे।
जब वाक्य में यू हो तो इसका मतलब तुम, तुम लोग, आप, आप लोग होता है, और इसके साथ प्रेजेंट का सेंटेंस है तो आर, पास्ट का है तो वर और फ्यूचर का है तो विल का प्रयोग किया जाता है। सिंपल कंसेप्ट है। जब वाक्य में ये वाला यू हो तो इसका अर्थ होगा तुम, तुम लोग, आप, आप लोग, और इसके साथ आर, वर और विल का प्रयोग करेंगे। अगर वाक्य प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का हो तो we one का प्रयोग करेंगे, और अगर निगेटिव में सेंटेंस हो तो डू का प्रयोग करेंगे। कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पे दिए हुए हैं, एग्जाम्पल समझेंगे और अच्छे से ये पॉइंट क्लियर हो जाएगा हमें। एग्जाम्पल्स है यू आर हैप्पी, यहाँ पे यू है, वाई ओ यू, इसका अर्थ है तुम, और इसके साथ आर का प्रयोग हुआ है। You were dishonest, यहाँ पे यू है और इसके साथ वर का प्रयोग हुआ है। You will be a doctor, you play cricket, you do not play football. ये सारे सेंटेंस जो दिए गए हैं सामने आपके दिखाई दे रहे हैं, इसमें सभी जगह पे यू का प्रयोग हुआ है और इस यू का अर्थ होगा तुम, तुम लोग या आप, आप लोग, और इसके साथ आर, वर, विल और we one और डू का प्रयोग हुआ है। लेकिन कुछ ऐसे भी कंडीशन है जहाँ पे यू जो है english अल्फ़ाबेट का एक लेटर के तौर पे यूज होता है, और जब वो लेटर के तौर पे यूज होगा तो वहाँ पे जो एक्सुलरी वर्ब है उनका प्रयोग में अंतर आएगा। क्या अंतर आएगा आप लोग देखें। जब वाक्य में यू का प्रयोग english अल्फ़ाबेट के लेटर के रूप में हो तो you ke sath is और was का प्रयोग किया जाता है। अगर वाक्य प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का हो तो you के साथ वी फाइव का प्रयोग करेंगे, और अगर निगेटिव में हो तो फिर हमें डज का प्रयोग करना है you के साथ। एग्जाम्पल्स कुछ दिए गए हैं, एग्जाम्पल समझेंगे और अच्छे से ये पॉइंट क्लियर हो जाएगा हमें। एग्जाम्पल्स हैं you is before भी, यहाँ पे इस यू के बाद हो रहा है और ये जो यू है वह भी के पहले होता है। english में जब आप लेटर लिखेंगे, english अल्फ़ाबेट के जो लेटर्स हैं उसको लिखेंगे तो जो यू है वह भी के पहले है। You comes after T, यहाँ पे टी है और यहाँ पे यू है, तो या ये दोनों सेंटेंस में जो यू है वह english अल्फ़ाबेट के एक लेटर के तौर पे यूज़ किया गया है। You comes after T, जो यू है वो टी के बाद आता है, राइट है, क्योंकि जब english का अल्फ़ाबेट हम लोग लिखेंगे तो यू टी के बाद आता है, तो वही पॉइंट यहाँ पे लिखा है, यू टी के बाद आता है। You does not come after V, जो यू है वह भी के बाद नहीं आता, यू जो है वह भी के बाद नहीं आता, उसी बात को लिखा गया। इन तीनों सेंटेंस में जो यू है यह english अल्फ़ाबेट का एक लेटर है, ना कि यू का मतलब तुम, ये वाला सेंस यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे है लेटर के फॉर्म में।
अगर किसी व्यक्ति का नाम यू रख दिया जाए तो you के साथ is was तथा वी फाइव डज का प्रयोग होगा। ये भी एकदम सिंपल पॉइंट है, इसको भी अच्छे से आप लोग समझ सकते हैं। क्या है कि अगर हम किसी व्यक्ति का नाम रख दे यू, कोई व्यक्ति है उसका नाम यू रख दे, तो उसके साथ हम लोग इज का प्रयोग करेंगे। एज एन एग्जाम्पल यहाँ पे दिया हुआ है राम इज प्लेइंग क्रिकेट, जो राम है वह क्रिकेट खेल रहा है। राम के जगह पे हमने उमेश लिखा, U M E S H, Umesh. Sentence है Umesh is playing cricket, Umesh cricket खेल रहा है। अब उमेश को हमने शॉर्ट में यू कह दिया, उमेश में से यू को हमने ले लिया, शॉर्ट में यू बोला, उसका नाम रख दिया उमेश, उमेश का नाम है you. You is playing cricket, तो यू के साथ इज का प्रयोग हो जाएगा। कोई व्यक्ति है, उमेश है, उस्मान है, उमर है, कोई भी व्यक्ति है जिसका नाम है यू से, उसका शॉर्ट फॉर्म में हमने उसको यू बुलाया, शॉर्ट फॉर्म में हम उस व्यक्ति को यू बुला रहे हैं। अब ऐसे कंडीशन में you does not go to market, जो यू है वह मार्केट नहीं जाता है, यू एक नाम है। You was in the ground, जो यू है वह ग्राउंड में था, यहाँ पे यू है एक व्यक्ति का नाम। अब एक पॉइंट को समझिए, अगर english बोलते समय मैंने बोला you is in the house, you is in the house, तो आप इसका यू क्या समझेंगे, यहाँ पे यू का अर्थ क्या समझेंगे? अगर मैं बोल दूं you is going to Siwan, you is going to Siwan, you के साथ इज का प्रयोग करके मैं सेंटेंस बोलूं तो यहाँ पे आप यू को क्या समझेंगे? You are in the ground, you is in the ground, दोनों में क्या डिफरेंसेस हो सकते हैं? You are in the classroom, you is in the classroom, इस दोनों सेंटेंस में क्या डिफरेंसेस हो सकते हैं? ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। जब इज का प्रयोग किया जाएगा तो वह एक लेटर होगा या वो किसी व्यक्ति का नाम होगा, और जब आर का प्रयोग होगा तो वहाँ पे यू का अर्थ होगा तुम, तुम लोग, आप, आप लोग। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं, इन एग्जाम्पल्स को अगर हम लोग अच्छे से समझेंगे तो हमारा जो कंसेप्ट है यू के साथ इज और आर का, ये कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। क्या है example? You are very sad. बताइए यहाँ पे जो यू है वो क्या है? तुम वाला है you. You does not go to school, you school नहीं जाता है, ये किसी व्यक्ति का नाम है, किसी व्यक्ति का नाम है। You do not go to school, यहाँ पे ये वाला जो यू है यह तुम, आप लोग, तुम लोग, इस वाला फॉर्म में है। You were sad today, यहाँ पे यू जो है वह एक शब्द के रूप में प्रयोग हुआ है, एक लेटर के रूप में प्रयोग नहीं हुआ है। या फिर यहाँ पे कह दें कि हम किसी व्यक्ति का नाम रखे हैं।